हाय एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर हम कोई भी किट का उपयोग कर रहे हैं, जैसे अनवांटेड, मिफेजेस्ट, क्लियर खुशी, इस तरह की प्रेगनेंसी को जो हटाने वाली दवाई आती है, अगर हम उसका उपयोग कर रहे हैं तो उस किट को खाते दौरान क्या हम इंटीमेट हो सकते हैं या रिलेशन बना सकते हैं या नहीं, क्या हमें ऐसा करना चाहिए, तो इसी के बारे में इस वीडियो में हम विस्तार से जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा लोगों में शेयर करें। तो आइए हम बात करते हैं कि आपने डॉक्टर से मिल लिया और आपने दवाई भी मंगवा ली, डॉक्टर ने जैसे बताया वैसे आप खाने को तैयार है, तो फिर महिला के मन में सवाल आता है कि इस किट को खाते दौरान क्या मैं इंटीमेट हो सकती हूँ या नहीं। ठीक है, तो देखिए, जो प्रेगनेंसी आपको हो गई है वो आपकी अनवांटेड प्रेगनेंसी है, अभी आप उस चीज के लिए रेडी नहीं रहे थे और फिर भी आप प्रेग्नेंट हो गए। अब आप उस प्रेगनेंसी को टर्मिनेट करने की कोशिश कर रहे हैं और अगर यहाँ पे आप रिलेशन बनाना चाहते हैं तो आपको बिल्कुल भी यहाँ पे रिलेशन नहीं बनाना चाहिए, क्योंकि देखो जब हम ये मेडिसिन खाते हैं तो हमारी बॉडी में वीकनेस आती है, ठीक है, उल्टी जैसा मन होता है, खाना खाने की इच्छा नहीं होती है, मतलब हमारा शरीर टूटने लगता है, बहुत कमजोर होने लगता है। उसके बाद जब आप चार टेबलेट खा लेंगे इसकी मिसोप्रोस्टल की, तो हमारे पीरियड शुरू हो जाएंगे, ब्लीडिंग शुरू होगी। अब ब्लीडिंग सभी पेशेंट की कंडीशन पे डिपेंड करता है कि आपने आ, कितने दिन की प्रेगनेंसी पे दवाई खाई है, ठीक है। तो नॉर्मली होता क्या है कि जब ब्लीडिंग शुरू हो जाती है, यानी कि हमारे पीरियड शुरू हो जाते हैं, तो हमारी बॉडी में और ज्यादा कमजोरी आने लगती है। महिला को मिफेप्रिस्टोन यानी कि किट की जो बड़ी टेबलेट है उसको खाने के बाद में जी मचलना, उल्टी जैसा मन होना, ये संभावना थोड़ी बढ़ जाती है। तो पेशेंट तो वैसे ही कमजोर होती है। अब यहाँ पे बात आती है रिलेशन की, तो मुझे एक चीज समझ में नहीं आती कि पेशेंट के मन में ये सवाल कैसे आ जाता है या कोई लोग कैसे एडवाइस कर देते हैं कि पेशेंट का शरीर इतना कमजोर होने के बावजूद संबंध बनाने की याद आ रही है आप लोगों को। भाई जब आपको अनवांटेड प्रेगनेंसी थी, आप उसको हटाने की कोशिश कर रहे हो, तो जो पुराना आपने रायता फैलाया है, यानी कि आप प्रेग्नेंट हो गए, उसको हटाने की दवाई खा रहे हो, तो पहले एक केस को तो क्लियर हो जाने दो, उसके बाद आप संबंध बनाइएगा। अब यहाँ पे महिला से तो चलते फिरते नहीं बनती है, क्योंकि देखो एबॉर्शन वाले केस में महिला मानसिक और शारीरिक दोनों तौर से बहुत ज्यादा परेशान होती है। क्योंकि मान लो अगर किसी भी महिला को अनवांटेड प्रेगनेंसी हो गई, ठीक है, अब प्रेगनेंसी को हटाना है, महिला पहली बार दवाई खा रही है, महिला के मन में बहुत ज्यादा डर रहता है, चाहे वो कोई भी महिला हो, कितनी भी स्ट्रॉन्ग फीमेल्स हो, ठीक है।
क्या होता है, क्योंकि महिला पहली बार दवाई खा रही तो कई बार क्या होता है, पेशेंट डॉक्टर के पास ना जाके डायरेक्ट केमिस्ट की शॉप पे जाता है, उससे दवाई ले लेता है, जैसे वो बोलता है वैसे मेडिसिन यूज करते हैं। अब मान लो मेडिसिन यूज करने के बाद पेशेंट के पीरियड नहीं आ रहे, कई बार हमारा जो केस है एक ही बार में क्लियर नहीं हो रहा, तो महिला को डीएनसी का भी डर कि अगर मान लो मेरा केस पूरी तरह से क्लियर नहीं हुआ तो मुझे डीएनसी करानी पड़ेगी, या मेरा केस इनकम्प्लीट तो नहीं रह जाएगा, अगर इनकम्प्लीट रह गया तो मैं कौन सी दवाई लूंगी, मैं क्या खाऊंगी, क्या परहेज रखूंगी। तो ये इतनी सारी चीजें तो महिला के माइंड में पहले से ही चलती है, और आप और एक नया <laughs> प्रॉब्लम लाके खड़ा कर रहे हो कि हम रिलेशन बना सकते हैं। आ, तो देखो कुल मिला के मैं तो यही कहूंगी, मेरे पेशेंट को भी मैं यही एडवाइस करती हूँ कि आप एबॉर्शन की दवाई खा रहे हो तो ना तो उस दवाई को खाते खाते रिलेशन बनाना है, ना ही ब्लीडिंग बंद होने के बाद में बनाना है। कम से कम हमें चार से छह हफ्ते, यानी कि एबॉर्शन कंप्लीट हो गया उसके बाद भी चार से छह हफ्ते हमें रिलेशन नहीं बनाना है। क्योंकि देखो क्या होता है, जैसे मान लो आठ दस दिन ब्लीडिंग हुई, फिर बंद हो गई, आपने कम ये कंफर्म भी कर लिया कि आपका एबॉर्शन कंप्लीट हो गया, ठीक है। इसके बाद अगर आप इंटीमेट होंगे तो इंटीमेट के बाद में कई बार ही ऐसा देखा जाता है कि यूट्रस कमजोर होने की वजह से अगेन ब्लीडिंग चालू हो जाती है। फिर आप डॉक्टर के पास जाते हो, फिर डॉक्टर आपको दवाइयाँ देते, दो चार दिन ठीक होते, फिर इंटीमेट हो गए, फिर नाइट में रिलेशन बना, सुबह में फिर ब्लीडिंग चालू हो गई, या महिला ने कभी ज्यादा वजन उठा लिया या गर्म चीजें खा ली, तो ब्लीडिंग की जो प्रॉब्लम है पूरे महीने चलती रहती है। अब महिला बार बार परेशान होती है कि यार दो दिन तो मेरा ब्लड बंद हो गया, फिर चालू हो गया, फिर बंद हो गया, फिर चालू हो गया, ठीक है। तो कुल मिला के हम यही कहेंगे कि ये मेडिसिन खाते दौरान आपको रिलेशन नहीं बनाना चाहिए, और कंप्लीट हो गया केस तो भी एक महीने तक हमें बिल्कुल भी रिलेशन नहीं बनाना चाहिए। ये हमारी पेशेंट की हेल्थ के लिए है, क्योंकि मान लो पेशेंट जल्दी सही हो गई तो आप नेक्स्ट मंथ के पीरियड आने के बाद कांटेक्ट में आ सकते हो। कई बार ही क्या होता है कि ये केस तो क्लियर हो गया, अगर मान लो आपने विदाउट प्रोटेक्शन रिलेशन बना लिया या आपने किसी भी तरह से थोड़ी बहुत गलती कर दी तो महिला दोबारा इसी महीने प्रेग्नेंट हो जाएगी। अब आपको तो अनवांटेड प्रेगनेंसी थी तभी तो हटाई है, अब ये अगर नेक्स्ट मंथ फिर से पेशेंट का टेस्ट पॉजिटिव आ गया, पीरियड नहीं आया, तो फिर क्या करोगे? फिर प्रेगनेंसी हटाने की दवाई दोगे तो पेशेंट तो बहुत ज्यादा कमजोर होती जाएगी ना। तो हमें ये गलती नहीं करना है। अब हम बात करें कि देखो हम रिलेशन बनाने की सलाह किसको दे देते हैं, जैसे पेशेंट एकदम फिट एंड फाइन है, ठीक है, पहली टेबलेट खा ली, फिर हम एक दिन का गैप देते हैं चार टेबलेट खाने में। अगर मान लो उस दिन पेशेंट ठीक है तो आप रिलेशन बना सकते हो प्रोटेक्शन के साथ में, पर ये चीज हर पेशेंट के लिए एप्लीकेबल नहीं होती है, ठीक है। इसके बाद में मान लो पेशेंट ने चारों टेबलेट खा ली तीसरे दिन पे, अगर उसको खाने के बाद भी पेशेंट के पीरियड नहीं आए, पेशेंट का थोड़ा थोड़ा पेट दर्द हो रहा है, दो तीन दिन हो गए दवाई खाए फिर भी पीरियड नहीं शुरू हो रहा, तो ऐसे में कभी-कभी हम बोल देते हैं पेशेंट को कि अगर आपके हस्बैंड अवेलेबल है तो प्रोटेक्शन के साथ आप कांटेक्ट में आ जाइए, इससे ब्लीडिंग जल्दी से शुरू हो जाती है। तो आशा करती हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको अच्छे से समझा पाई हूँ कि ये किट खाते दौरान हमें रिलेशन बनाना चाहिए या नहीं। धन्यवाद।